स्वागत है आपका अपने YouTube channel pharmacy Gyan पर। आज मैं pharmacognosy chapter 6 surgical fibres topic के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपको करवाऊंगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इसके इंग्लिश के नोट्स आपको वीडियो के अंत में मिल जाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। What are fibre, classify surgical fibres with example, यानी कि फाइबर्स क्या है उसे आपको classify करना है एग्जाम्पल के साथ। तो दोस्तों, प्लांट और एनिमल से प्राप्त होने वाले ऐसे चेन ऑफ मॉलिक्यूल जो सिंथेसाइज होकर फाइ बनते हैं उन्हें फाइबर कहते हैं। आइए अब बात करते हैं फाइबर के क्लासिफिकेशन की। तो पहला है प्लांट फाइबर्स, इसके एग्जाम्पल है cotton, बनाना, जूट। दूसरा है एनिमल फाइबर, इसके एग्जाम्पल है Silk और वूल। तीसरा है मिनरल फाइबर, इसके एग्जाम्पल है ग्लास और एबेस्टस। पांचवा है सॉरी चौथा है सिंथेसिस फाइबर, इसके एग्जाम्पल है रेयान, नाइलन, टेरिलीन। अब बात करते हैं हमारे दूसरे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि है give the biological source, method of preparation, use of cotton, यानी कि cotton के बायोलॉजिकल सोर्स और उसे किस तरह से प्रिपेयर किया जाता है उसके मेथड को आपको बताना है। cotton के साइनोनियम्स हैं absorbent cotton, cotton wool, purify cotton और गॉसिपॉल। इसके बायोलॉजिकल सोर्स है कि the drug is obtained from the trichome of seed of Gossypium barbadense, यानी कि गॉसिपियम बारबाडेंसी के बीज से जो ड्रग्स प्राप्त किया जाता है ट्राइकोम के रूप में उसे cotton कहा जाता है। इसकी फैमिली है मैलेसी। आइए अब बात करते हैं cotton के मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में। इसका पहला पॉइंट यह है कि जब cotton प्लांट को फूल से फल बनते हैं तो उन्हें कैप्सूल्स कहा जाता है। हर कैप्सूल में 3 से 5 चैम्बर होते हैं, उन्हें सेल्स कहा जाता है। वे बड़ी संख्या में ट्राइकोम से ढके रहते हैं। हर बीज जो ट्राइकोम से ढका रहता है उसे बॉल कहा जाता है। बॉल को कलेक्ट करने के बाद उसे गिनिंग प्रक्रिया से गुजारा जाता है। इस प्रक्रिया में ट्राइकोम सीड से अलग हो जाते हैं। ट्राइकोम को उनकी लंबाई के आधार पर शॉर्ट फाइबर और लॉन्ग फाइबर में बांट दिया जाता है। छोटे फाइबर्स को सर्जिकल ड्रेसिंग में उपयोग किया जाता है, जिन्हें लिंटर्स कहते हैं। कच्चे cotton में वैक्स, फैट्स, कलरिंग मैटर और आयरन इम्प्योरिटीज़ होते हैं। cotton ओपनर की सहायता से ये सारे इम्प्योरिटीज़ को हटा दिया जाता है। फाइबर को NaOH sodium hydroxide solution में 10 से 15 घंटों के लिए रखा जाता है ताकि फाइबर से वैक्स और फैट अलग हो जाए। पानी से धो, पानी से धोना, ब्लीच, ड्राइड और स्टरलाइज करके फाइबर को cotton से प्राप्त कर लेते हैं। आइए बात करते हैं इसके इस्तेमाल के बारे में। तो इसका पहला इस्तेमाल सर्जिकल ड्रेसिंग के लिए है, जो कि लिगेचर के रूप में और स्टेटर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। फिल्टर मीडिया के रूप में इसका दूसरा इस्तेमाल है। इसका तीसरा इस्तेमाल इंसुलेटर के रूप में होता है। इसका चौथा इस्तेमाल ब्लड, म्यूकस, पस को सोखने के लिए और घावों को इन्फेक्शन से बचाने के लिए किया जाता है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, give the biological source, method of preparation and use of silk, यानी Silk का बायोलॉजिकल सोर्स और इसे किस तरह से प्रिपेयर किया जाता है उस मेथड को आपको बताना है। तो आइए इस बात करते हैं इसके आंसर के बारे में। Silk का बायोलॉजिकल सोर्स जो है ये बॉम्बिक्स मोरी के कोकून से प्राप्त किए जाते हैं। इसकी फैमिली बॉम्बिसीड्स है। अब बात करते हैं इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में। Silk के लिए लाइफ साइकिल में वॉर्म लार्वा का स्टेज महत्वपूर्ण है। लार्वा के ओरल कैविटी में कुछ स्पेशल ग्लैंड होते हैं। वे एक फाइबर बनाते हैं जिन्हें सेरिसिन कहा जाता है। इन्हें हवा में खुला छोड़ने पर ये हार्ड हो जाते हैं और कोकून का निर्माण करते हैं। कोकून्स को इकट्ठा करने के लिए उन्हें 60 डिग्री से सॉरी 60 डिग्री सेल्सियस से 80 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म किया जाता है। इस प्रकार कोकून खुल जाते हैं, फिर उन्हें गर्म पानी में घोला जाता है। इससे फाइबर्स और सॉफ्ट हो जाता है। उसके बाद फाइबर्स को अलग-अलग पैकेटों में पैक करके मार्केट में बेच दिया जाता है। Silk के फाइब्रोइन नाम का प्रोटीन पाया जाता है। आइए बात करते हैं इसके इस्तेमाल के बारे में। तो इसे सर्जिकल ड्रेसिंग में इस्तेमाल किया जाता है और मैंने सीफ के मैन्युफैक्चरिंग में इसका इस्तेमाल होता है और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब आपके सामने सारे नोट्स जो है वो इंग्लिश में है, आप इसे स्क्रीनशॉट ले लें या अपनी कॉपी में लिख लें। लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.